जादुई करेला, ये कहानी है सोनू की। सोनू अपने माँ बाप के साथ रहता था। एक दिन सोनू अपनी माँ से कहता है, माँ, आप ये करेले रोज रोज क्यों बनाते हो? आप कुछ और भी तो बना सकते हो ना। बेटा, मुझे डॉक्टर ने करेले खाने के लिए कहा है। अभी मेरी डायबिटीज कुछ ज्यादा हो गई है, इसलिए डॉक्टर ने बोला है कि करेला खाया करो। करेला खाने से सेहत अच्छी रहती है, इसलिए मैं भी तुझे ये खिला देती हूँ ताकि तू भी चुस्त दुरुस्त रहे। पर माँ, करेला अच्छा नहीं होता, स्वाद भी बहुत कड़वा होता है और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। वैसे आप ठीक हो ना? तबीयत आपकी ज्यादा खराब तो नहीं है? कुछ नहीं बेटा, बस थोड़ी सी तबीयत खराब है, तू मेरी चिंता मत कर, पर मुझसे एक वादा कर कि तू करेला जरूर खाया करेगा। मानती हूँ ये कड़वा होता है, लेकिन सेहत के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। ठीक है माँ, आप कहती हो तो मैं करेला जरूर खाया करूँगा। अच्छा वैसे एक बात बताओ, आप करेला अच्छा बनाती हो, थोड़ा कड़वा लगता है पर ना स्वादिष्ट बहुत होता है माँ। सोनू की माँ की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी। डॉक्टर ने अब उन्हें खून की कमी भी बता दी थी और डायबिटीज के लिए करेला अच्छा होता है, उससे खून भी साफ होता है, इसलिए वो ज्यादातर करेला ही बनाया करती थी और सबको खिलाया भी करती थी। लेकिन सोनू की माँ ज्यादा दिन तक जीवित नहीं रह सकी और एक दिन उनका देहांत हो गया। तब सोनू रोते हुए बोलता है, <laughs> माँ आप कहाँ चली गई? बाबा मेरी माँ कहाँ चली गई? मुझसे मेरी माँ के मुझे मेरी माँ के पास ले चलो। मैं अपनी माँ के बिना नहीं रह सकता बाबा।
बेटा, तेरी माँ हम सबको छोड़कर बहुत दूर चली गई है। अब वो कभी लौट कर नहीं आ सकती, इसलिए हम दोनों को एक दूसरे का ख्याल रखना होगा।
सोनू अपनी माँ के बिना बिल्कुल भी नहीं रह पा रहा था। उधर उसके बाबा भी उसका ख्याल नहीं रख पा रहे थे, क्योंकि ना उन्हें खाना बनाना आता था और ना ही सोनू का ध्यान रख पाते थे। फिर उन्हें काम पर भी जाना होता था और एक दिन सोनू के पिता खाना बनाते हैं। तब सोनू उनसे कहता है, छी बाबा, आपने कितनी गंदी सब्जी बनाई है, मुझे ये सब्जी में बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा। और क्या आप ये रोज रोज दाल बना देते हो? माँ तो कितनी तरह तरह की नई नई सब्जी बनाती थी और माँ ने कहा था कि करेले जरूर खाना, आप तो करेले भी नहीं बनाते हो।
मुझे माफ कर दे बेटा, पर मुझे सब्जियां बनानी नहीं आती और करेला बनाना कोई आसान बात नहीं है। मैं करेला नहीं बना पाऊंगा बेटा।
तो आप खाना बनाना सीख लो, क्योंकि मुझे तो करेला ही खाना होता है। मेरी माँ ने मुझे कहा था कि बेटा हमेशा करेला जरूर खाना है, सेहत के लिए अच्छा होता है। मेरी माँ की तबीयत खराब हो गई, इसलिए तो वो मुझे छोड़कर चली गई। अगर आपकी भी तबीयत खराब हो गई तो मेरी भी तबीयत खराब हो जाएगी, तो हम दोनों को भी एक दूसरे से अलग होना पड़ेगा। इसलिए मैं करेला जरूर खाऊंगा बाबा। सोनू के बाबा ना तो उसके लिए अच्छी सब्जी बना रहे थे और ना ही ढंग से उसका ख्याल रख पा रहे थे। या तो उनकी नौकरी छूट जाती या सोनू की तबीयत खराब हो जाती, इसलिए उन्होंने दूसरी शादी करने का फैसला किया। फिर वो अपने दोस्त के पास जाते हैं और बोलते हैं,
यार, मैं अपने बेटे का ख्याल नहीं रख पा रहा हूँ। या तो मैं नौकरी कर सकता हूँ या तो सोनू का ध्यान रख सकता हूँ। इसलिए मेरे लिए कोई अच्छी सी लड़की हो तो बताना, मुझे दूसरी शादी करनी है जो मेरे बेटे का ध्यान रख पाए।
ठीक है, हम कोई अच्छा सा रिश्ता मिलेगा तो तुम्हें जरूर बताएंगे, तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा भाई। सोनू के बाबा के लिए एक अच्छी सी लड़की मिल जाती है और वो उससे शादी करके उसे घर ले आता है। सोनू भी अपनी नई माँ को देखकर बहुत खुश होता है। अब तो मेरी नई माँ आ गई है, ये तो मुझे बहुत प्यार करेगी। अब तो मुझे नया नया खाना भी खाने को मिलेगा और करेले भी खाने को मिलेंगे। लेकिन जैसा सोनू ने सोचा था वैसा बिल्कुल भी नहीं था। उसकी नई माँ बिल्कुल भी उसका ध्यान नहीं रखती थी, ना ही उसे प्यार करती थी और ना ही उसे समय पर खाना बना कर देती थी। माँ, आप आज मेरे लिए करेले बनाओगे? मेरी माँ ना मेरे लिए बहुत ही स्वादिष्ट करेले बनाती थी और चिल्लाती भी थी अगर मैं नहीं खाता था तो। पर उन्होंने ना मुझे कहा था कि करेला सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैं खाया करूं, लेकिन इतने दिन हो गए मैंने करेला ही नहीं खाया। मैं क्या तेरी नौकरानी हूँ जो तुझे करेले बनाकर खिलाऊंगी? करेले में पता है कितना टाइम लगता है? मेरे बस की बात नहीं है ये सब कुछ बनाना, जो बनाऊंगी वही खा लेना। उसकी नई माँ उसके लिए कभी आलू कभी लौकी, ऐसे ही जो जल्दी सब्जी बन जाया करती थी वही उसे बनाकर दिया करती थी। सोनू एक दिन बोलता है, नई माँ तो करेले बिल्कुल भी नहीं बनाती है, मेरा तो करेले खाने का बहुत मन हो रहा है, अब क्या करूं मैं? एक दिन पड़ोस में करेले बन रहे थे। सोनू को उसकी महक आ रही थी। वो दौड़कर वहां जाता है और पड़ोस में जाकर करेले की सब्जी से खाना खा लेता है। ये बात उसकी नई माँ को पता चल जाती है और वो सोनू की बहुत पिटाई करती है।
तुझे शर्म नहीं आई? पड़ोस में जाकर खाना खाकर आ गया। गांव वाले मुझे क्या कहेंगे कि मैं तुझे समय पर खाना भी नहीं देती हूँ। आज मैं तुझे करेले खिलाती हूँ। बहुत शौक है ना तुझे करेले खाने का। रुक, तुझे मैं अच्छे से करेले खिलाती हूँ आज। माँ, मुझे माफ कर दो माँ, मुझे करेले बहुत पसंद है। मेरी माँ मुझे अक्सर करेले खिलाया करती थी। मैंने आपसे कहा था, लेकिन आपने मेरे लिए करेले नहीं बनाया, इसलिए मैंने पड़ोस वाली काकी के पास जाकर खा लिया। मुझसे गलती हो गई माँ, मुझे माफ कर दो। उस दिन उसकी माँ उसकी बहुत पिटाई करती है। सोनू भूखा प्यासा चुपचाप सो जाता है। फिर उसे अपनी माँ की याद आती है। वो बाहर घूमने निकल जाता है और टहलते टहलते उसे सड़क पर एक करेला मिलता है। वो उसे देखकर बहुत खुश हो जाता है। अरे वाह करेला, चलो एक करेला तो मुझे मिल गया, मैं इसी की सब्जी बनवा लूंगा। माँ इसकी तो सब्जी मुझे बनाकर दे देगी, अगर माँ नहीं बनाएगी तो मैं पड़ोस वाली काकी से बनवा लूंगा। इतने में ही करेले में से आवाज आती है, क्या हुआ सोनू बेटा, तू इतना उदास क्यों है? और तुझे मेरी सब्जी इतनी अच्छी लगती है कि तूने आज उसके लिए अपनी नई माँ से मार भी खाई। हे भगवान, ये करेला बोलता भी है। इसका मतलब तुम बोलने वाले करेले हो। मैं सबको बताऊंगा कि मेरे पास जादुई बोलने वाला करेला है। नहीं नहीं सोनू, ये बात किसी को बताने की जरूरत नहीं है। मुझे तुम्हारी माँ ने भेजा है तुम्हारी मदद के लिए। मैं जानता हूँ तुम्हें करेले की सब्जी बहुत पसंद है और मैं एक जादुई करेला हूँ। अब मैं तुम्हारे लिए जब भी तुम कहोगे करेले की सब्जी बनाकर तुम्हें दे दूंगा, पर इस वादे के साथ कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे। नहीं नहीं, मैं ये बात किसी को नहीं बताऊंगा। तुम्हें मेरी माँ ने भेजा है ना? कहाँ है मेरी माँ? वो खुश तो है ना? वो बहुत खुश है और अपनी नई जिंदगी भी जी रही है, इसलिए तुम उनकी चिंता मत करो। उन्होंने तुम्हारी मदद के लिए मुझे भेजा है। अब तुम्हारी नई माँ जो भी तुम्हें सब्जी देंगी तुम उसे चुपचाप ले लेना। मैं उस सब्जी को करेले की सब्जी में बदल दूंगा और जो भी सब्जी तुम्हें खानी होगी तुम्हें वो सब्जी दे दूंगा। ऐसा ही होता है। सोनू जब भी करेले की सब्जी मांगता है तब जादुई करेला उसे वो सब्जी दे देता है और सोनू ज्यादातर करेले की सब्जी और अन्य सब्जी खाने लगा और अपना जीवन खुशी से जीने लगा। साथ ही जादुई करेला सोनू की नई माँ को भी अपने जादू से अच्छा बना देता है, जिससे सोनू की जिंदगी अब अच्छी हो जाती है और अब उसकी नई माँ उसे बहुत प्यार करने लगती है। फिर सोनू को जादुई करेले की कभी जरूरत नहीं पड़ती।
राहुल और मेघा की शादी को हुए अभी कुछ महीने हुए थे। राहुल शहर में नौकरी करता था और वो महीने में बस एक दो दिन के लिए ही घर आया करता था। मेघा अपने ससुराल में अपनी सास गायत्री और ननंद आरती के साथ रहती थी और वो घर का सारा काम करती थी। एक दिन आरती हाथ में कपड़े लेकर अपनी माँ के पास आती है। माँ, पता नहीं आपने ना क्या देखकर भैया की शादी करा दी इससे। इसको तो ठीक से कोई काम करना तक नहीं आता। देखो ना, ये कपड़े कैसे धोए हैं इसने, मेरे सारे कपड़े खराब कर दिए। अरे मेरी ही मती मारी गई थी, सोचा था इसके घर वाले नहीं हैं तो इसकी सारी जमीन हमारी हो जाएगी। अरे लेकिन मुझे क्या पता था इसका शराबी बाप और बीमार माँ सब जमीन बेचकर ही मरेंगे। और अब ये मनहूस हमारे गले पड़ गई। जब से आई ये सब कुछ बिगाड़ दिया इसने। गायत्री की आवाज सुनकर मेघा वहां आती है। क्या हुआ माँ जी? अरे ये सब क्या करती है? आरती के सारे कपड़े तूने खराब कर दिए। अरे तुझे अकल भी है या नहीं कि महंगे कपड़े कैसे धोते हैं? मुझे माफ कर दीजिए माँ जी, मुझे नहीं पता था कि ये खराब हो जाएंगे। जा मेरे लिए चाय बना कर ला, जब देखो कमरे में सोई रहती है। ऐसे ही समय बीत रहा था। एक दिन पता चलता है कि शहर में राहुल की एक एक्सीडेंट में मौत हो जाती है। मेघा की मानो दुनिया ही उजड़ गई। इस समय मेघा दो महीने की प्रेग्नेंट थी। राहुल के जाने के बाद गायत्री और आरती मेघा के साथ बहुत बुरा व्यवहार करते थे। मेघा की ऐसे हालत में भी वो दोनों घर का उससे सारा काम करवाते थे और मेघा को राहुल की मौत के लिए न जाने क्या क्या बोलते थे। मेघा हर समय उदास रहती थी। अब उसका उस घर में कोई नहीं था जो उसे समझ सके। कुछ महीनों के बाद मेघा एक बेटी को जन्म देती है। गायत्री बेटी पैदा होने से और भी गुस्सा हो जाती है। एक कम थी जो भगवान ने एक और भेज दी। अरे ये दोनों मिलकर मेरे बेटे को निगल गई। हे भगवान, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? दूसरे कमरे में मेघा ये सारी बातें सुन रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे। भगवान की मर्जी के आगे उसका कोई जोर नहीं था और वो बस इसे अपना भाग्य समझकर झेल रही थी। ऐसी हालत में भी मेघा अपना सारा काम करती। गायत्री और आरती उसकी बच्ची को रोता देखकर उसे उठाते तक नहीं थे। धीरे धीरे रूपा भी पांच साल की हो गई और अब वो जब भी अपनी दादी और बुआ के पास जाती तो वो दोनों उसे डांट कर वहां से भगा देते थे।
माँ, दादी और बुआ मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करते और जब भी मैं उनके पास जाती हूँ वो मुझे भगा देते हैं। अच्छा तो क्या हुआ? मैं हूं ना तुम्हारे पास, मैं तो तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। एक दिन बहुत जोरों से बारिश हो रही थी और मेघा किसी काम से बाहर गई थी। दादी, मुझे खाने को कुछ दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है। अरे जब देखो खाने में ही लगी रहती है, जब तेरी माँ आएगी तो उससे ले लेना, पता नहीं इतनी बारिश में कहाँ घूम रही होगी। रूपा खुद ही रसोई में चली जाती है। तभी किसी चीज के गिरने की आवाज आती है। गायत्री जाती है और देखती है, रूपा ने सारी सब्जी गिरा दी थी। अरे ये लड़की कभी शांति से नहीं बैठती, इधर आ, तुझे मैं बताती हूँ। गायत्री जाती है और रूपा के मुंह पर जोर जोर से चांटे मारने लगती है। आ, माँ मुझे बचाओ, बचाओ माँ। आरती भी ये सब देख रही थी। और मारो इसको, ये लड़की ना कभी आराम से नहीं बैठती, जब देखो माँ ये कुछ ना कुछ नुकसान करती रहती है। तभी मेघा भी बाहर से भीगती हुई आ जाती है और रूपा के जोर जोर से चिल्लाने की आवाज सुनती है। माँ जी क्यों मार रहे हो इसे? अरे आज तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगी, जान से मार दूंगी इसको। मेघा रूपा को गायत्री से छुड़वाती है। रूपा अपनी माँ से लिपट जाती है और वो जोर जोर से रोने लगती है। सिर्फ पांच साल की बच्ची है ये और आप इसे कैसे बेरहमी से मार रहे हो माँ जी? अरे तुमने तो इसे सर पर चढ़ाया है, जब देखो कुछ ना कुछ नुकसान करती रहती है। तुम दोनों अभी के अभी मेरे घर से निकल जाओ, जाओ यहाँ से, मुझे तुम दोनों की शक्ल नहीं देखनी। मेघा की आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। मेघा बिना कुछ बोले अपनी बेटी रूपा को अपने साथ लेकर उस घर से हमेशा के लिए चली जाती है। शाम का समय था और बहुत तेज बारिश हो रही थी। माँ, हम बारिश में कहाँ जाएंगे? मुझे कुछ नहीं पता बेटा, लेकिन हम अब यहाँ नहीं रह सकते। जाते जाते वो दोनों बहुत आगे निकल जाते हैं, जहां उन्हें एक छोटी सी झोपड़ी दिखाई देती है और उस झोपड़ी के आगे एक बहुत बड़ा पेड़ था।
बेटा, आज रात ना हम यहीं रुकते हैं, पता नहीं आगे कुछ मिलेगा भी या नहीं। माँ, पर मुझे भूख लगी है। तुम यहाँ बैठो, मैं आसपास कुछ देखती हूँ। मेघा देखती है कि झोपड़ी के ऊपर एक बेल जा रही है, जिस पर कुछ करेले लगे हैं। मेघा जल्दी से उस बेल से कुछ करेले उतारती है। उसमें एक करेला लाल रंग का था। माँ, ये क्या लाल करेला? ऐसा करेला तो मैंने कभी नहीं देखा। बेटा, ये करेला ज्यादा पका हुआ है, इसलिए इसका रंग लाल हो गया है। और सुनो, आज ना हम यही करेले खाएंगे। ये स्वाद में थोड़ा कड़वा होगा, लेकिन कल सुबह मैं तुम्हें अच्छा खाना बनाकर खिलाऊंगी। रूपा भी वो कड़वे करेले खा लेती है। माँ, ये तो बहुत अच्छे हैं। दोनों कड़वे करेले खाकर वहीं सो जाते हैं और वो लाल पका हुआ करेले के बीज को वहीं पास में रख देती है। सुबह जब मेघा उठती है तो वो देखती है कि पास में पड़े हुए लाल करेले के बीज सोने की तरह चमक रहे थे। अरे ये क्या, ये बीज तो चमक रहे हैं। अरे ये क्या, ये तो सोने के बीज हैं। मेघा जल्दी से उठती है और देखती है कि झोपड़ी के ऊपर बहुत से करेले लगे थे, जिसमें से एक और करेला पका हुआ था। मेघा उसे भी तोड़ लेती है और देखती है कि उसमें भी सोने के बीज थे। अरे ये कैसा जादू है, करेले में सोने के बीज। तभी उस करेले के बेल से आवाज आती है, ये कोई साधारण करेले नहीं, जादुई करेले हैं। बेल को बोलता हुआ देख मेघा घबरा जाती है। कि क्या जादुई करेला? हाँ, इस कुटिया में एक सन्यासी रहता था और इस पेड़ के नीचे बैठकर जप करता था। उसने मुझे शक्तियां देकर मुझे एक जादुई करेला बना दिया, लेकिन मेरा जादू बारिश में नहीं चलता। सुबह जब मैंने तुम्हें यहाँ देखा तो मैं तुम्हारे बारे में सब जान गया था। तुमने और तुम्हारी बेटी ने बहुत दुख देखा है, लेकिन अब सब कुछ अच्छा होगा। तुम इन सोने के बीजों को बेचकर पैसे कमा सकती हो और ये लो कुछ और बीज, इन्हें तुम दूसरी जगह भी लगा सकती हो। इसमें कभी भी ना खत्म होने वाले करेले लगेंगे। उसके बाद वो बेल वहां से गायब हो जाती है। मेघा अपनी बेटी रूपा को लेकर गांव में जाती है। वहां वो कुछ बीज बेचती है, जिसके बदले उसे बहुत अच्छे पैसे मिलते हैं और वो अपनी बेटी को अच्छा खाना खिलाती है। माँ, आज तो बहुत अच्छा खाना खाया, बहुत मजा आया।
अब सब ठीक हो जाएगा बेटा, देखना। मेघा उन पैसों से गांव में किराए का छोटा सा घर और थोड़ी सी जमीन ले लेती है, जिस पर वो जादुई करेले उगाती है। कुछ ही दिनों में पूरा खेत जादुई करेले से भर जाता है। मेघा और रूपा करेले तोड़कर टोकरियां भर लेते और एक टेम्पो घड़ी में उसे मंडी ले जाते थे। मंडी में करेले के दाम बहुत अच्छे थे।
अरे बहन जी, इन सारे करेलों के मैं आपको पूरे बीस हजार रुपए देता हूँ। आप हर रोज यहाँ करेले लेकर आया करो, ये करेले बहुत अच्छे हैं।
जी ठीक है। मेघा पैसे लेती है और सारे करेले उस दुकानदार को बेच देती है। मेघा अपनी बेटी का एडमिशन एक बहुत अच्छे स्कूल में करवा देती है और वो खुद खेतों में करेले की फसल को संभालती है। रूपा, स्कूल में ना खूब मन लगाकर पढ़ाई करना बेटा। ठीक है माँ, और शाम को मैं भी आपके साथ काम करवाऊंगी। <laughs> अच्छा बाबा ठीक है, करवा लेना। मेघा पूरे दिन खेतों में खूब मेहनत करती, जिससे जादुई करेले और भी ज्यादा अच्छे हो गए थे। अब मेघा ने करेले के कुछ सोने के बीज बेचकर अच्छे पैसे कमा लिए थे, जिससे वो उस घर और जमीन को खरीद लेती है। पूरे गांव में मेघा के जादुई करेले की खूब बातें होती थी। जादुई करेले की वजह से मेघा के जीवन में खुशियां आ गई थी। जमशेदपुर गांव में किशोर नाम का एक गरीब किसान था। उसने अपनी बेटी की शादी के लिए गांव के सेठ से कुछ पैसे उधार लिए थे। किशोर दिन रात मेहनत करता, तब जाकर कुछ पैसे सेठ का उधार चुकाने के लिए जमा कर पाता था। ऐसे ही समय बीत रहा था। दूसरी तरफ सूत का धंधा करने वाला राम प्रकाश आज बहुत अमीर बन गया। गरीब और असहाय लोगों को ज्यादा ब्याज पर पैसे देकर उनसे बहुत धन कमाता था। बस इतना ही नहीं, ब्याज ना चुकाने के कारण वो लोगों को अपना घर उसको बेचने के लिए मजबूर कर देता था। एक दिन किशोर राम प्रकाश के पास जाता है।
सेठ जी, मेरा हिसाब हुआ।
आ, आ गए तुम मांगने हिसाब। पहले मैं जरा ये कागजात तो देख लूं। सेठ अपना हिसाब किताब के कागजात को देखने लगता है। अच्छा सुन, मैंने सब देख लिया है। पांच साल पहले तुमने मुझसे पांच हजार रुपए उधार लिए थे, याद है क्या या सब भूल गया?
हाँ हाँ सेठ जी, मैंने लिए थे, मुझे सब याद है। और उसमें से मैंने तीन हजार आपको लौटा भी दिए हैं।
अरे कहाँ पैसे दे दिए, दिमाग खराब हो गया है क्या तेरा? अभी तक तुमने मुझे एक पैसा भी नहीं दिया है।
नहीं नहीं सेठ जी, मैंने तो तीन बार एक एक हजार करके आपको पैसे दे दिए थे।
अरे अगर दिए होते तो इन कागजात में मैंने लिखा होता ना। देखो इसमें कुछ लिखा हुआ है क्या? मैंने अपना कारोबार लिखा पढ़ी से करता हूँ, ऐसे मुंह से नहीं जहाँ ऐसा कुछ नहीं लिखा हो कि तुमने पैसे दिए हो।
सेठ जी, ऐसा ऐसा भी तो हो सकता है कि आप लिखना भूल गए हो।
अरे अरे क्या अपनी तरह पागल समझा है क्या? मैं कुछ नहीं भूलता, साथ के साथ सब लिखता हूँ, समझा? पूरे पांच साल में पूरे सूद समेत तुम्हारे बारह हजार रुपए हो गए हैं और वो मुझे एक हफ्ते के अंदर चाहिए, नहीं तो मैं तुम्हारा घर बार सब ले लूंगा, समझा तू?
ये आप क्या बोल रहे हो सेठ जी, मैं इतने पैसे एक हफ्ते में कहाँ से लाऊंगा?
अब यहाँ खड़ा होकर मेरा दिमाग खराब मत कर, जल्दी जा और मेरे पैसों का इंतजाम कर। किशोर बहुत दुखी हो जाता है। वो बस अपने खेतों में दिन रात मेहनत कर रहा था जिससे वो सेठ के सारे पैसे चुका पाए। एक हफ्ते के बाद सेठ और उसके आदमी किशोर के घर से सामान बाहर उठाकर फेंक रहे थे।
सेठ जी, ऐसा मत कीजिए, मैं कहाँ जाऊंगा?
अरे चलो चलो जल्दी करो, मुझे आज ही इस घर पर कब्जा चाहिए।
सेठ जी, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, भगवान के लिए ऐसा मत कीजिए, हम पर रहम कीजिए, हम कहाँ जाएंगे?
अरे वो मुझे कुछ नहीं पता, ये सब तुम्हें पैसे लेने से पहले सोचना चाहिए था। गांव वाले भी वहां खड़े होकर ये सब कुछ देख रहे थे। देखो कैसे किशोर को बेवकूफ बनाकर उसका घर और उसकी जमीन सब लूट लिया। हाँ, ऐसे ही तो ये राम प्रकाश गरीब लोगों को लूट लूट कर अमीर बना है। क्या बताऊं, उसने मेरे साथ भी ऐसा ही किया था और मेरी जमीन मुझसे छीन ली। तो क्या इसको कभी इसकी सजा नहीं मिलेगी? क्या ये हमेशा गरीब लोगों को लूटता रहेगा? अरे ये तुम सब क्या खुसर पुसर कर रहे हो? तुम सबने भी जितने भी मुझसे पैसे उधार लिए हैं सब जल्दी चुका दो, नहीं तो तुम्हारा भी यही हाल होने वाला है। और तुम दोनों भी जल्दी अपना सामान उठाओ और निकल जाओ यहाँ से, मैं थोड़ी देर के बाद आता हूँ। इधर किशोर और सीमा अपनी जरूरत का सामान उठाकर गांव से निकल जाते हैं और चलते चलते जंगल के रास्ते में आगे बढ़ते हैं। शाम का समय हो गया था और चारों ओर अंधेरा होने वाला था। सुनो जी, आखिर हम कहाँ जा रहे हैं? ये जंगल का रास्ता भी खत्म नहीं हो रहा, कब से चले जा रहे हैं, अब तो अंधेरा भी हो रहा है, ऊपर से ठंड का भी समय है।
हाँ सीमा, बस कोई सुरक्षित जगह देखकर हम रुक जाएँगे।
कुछ देर के बाद चलने पर
मुझे लगता है हमें यहाँ रुक जाना चाहिए। देखो सामने सूखा पेड़ भी है, यहीं आग जलाकर सुबह होने का इंतजार करते हैं।
वो दोनों वहीं जंगल में एक सूखे पेड़ से लकड़ियां तोड़ते हैं और वहीं आग जलाकर बैठ जाते हैं।
सीमा, तुमने कुछ खाने को तो रखा होगा ना? मुझे बहुत भूख लगी है।
कहाँ से रखती? जो खाने का सामान था वो तो उस सेठ के भूखे आदमियों ने ले लिया। हमारी तो किस्मत ही खराब है, पता नहीं हमने कौन से पाप किए हैं। बेटा, कुछ खाने को है क्या? बहुत भूख लगी है। उस आदमी की आवाज सुनकर किशोर और सीमा डर जाते हैं।
अ- अरे आप कौन हो और आप अचानक अचानक कहाँ से आ गए?
बेटा, मैं तो भगवान का दास हूँ। आज यहाँ तो कल कहीं और। मुझे बहुत भूख लगी है, ठंड से शरीर अकड़ रहा है। कुछ खाने को दे देते तो भगवान तुम्हारा भला करेगा। बाबा, हमारे पास खाने को कुछ नहीं है। हम तो खुद भूखे यहाँ बैठकर आग सेक रहे हैं और अपनी रात काट रहे हैं।
आप भी हमारे साथ बैठकर आग सेक लो, इतनी रात में आखिर आप कहाँ जाओगे?
वो बूढ़ा आदमी भी उनके पास वहीं बैठ जाता है। तुम दोनों यहाँ जंगल में क्यों भटक रहे हो? किशोर सारी बात उस बाबा को बताता है। भगवान तुम्हारा भला करेगा, ये आग सेक कर मेरे शरीर में जान आ गई है। किशोर अपनी आंखें खोलता है।
अरे सुबह हो गई सीमा, उठो, देखो। अरे ये बाबा कहाँ चले गए?
पता नहीं जी, रात को कब आंख लग गई मेरी तो। किशोर और सीमा वहां से जाने लगते हैं तो उन्हें सामने एक थैला दिखाई दिया।
अरे ये बाबा अपना थैला यहीं भूल गए हैं।
दोनों इधर उधर देखते हैं, लेकिन वो बाबा वहां आसपास नहीं थे। किशोर उस थैले को खोलकर देखता है तो उसमें सोने की कुछ मोहरें थी और कुछ करेले के बीज थे।
इसमें तो सोने की मोहरें और करेले के बीज हैं, हमें ये उस बाबा को देने होंगे।
वो दोनों जंगल की दूसरी ओर निकल जाते हैं।
हमें यहीं अपना छोटा सा घर बना लेना चाहिए। देखो सामने पानी के झरने भी हैं।
सीमा और किशोर जंगल की दूसरी तरफ अपना लकड़ी का घर बना लेते हैं और वहीं रहने लगते हैं। ऐसे ही समय बीत रहा था। क्यों ना बाबा की झोली में पड़े करेले के बीजों को बो दूं?
सीमा किशोर से बिना पूछे एक बीज निकालती है और घर के पास ही जमीन में बो देती है। शाम को किशोर भी लकड़ियां काटकर घर आता है और दोनों खाना खाते हैं और सो जाते हैं। अगली सुबह जब सीमा उठकर देखती है तो वो हैरान हो जाती है। सुनो जी, जल्दी उठो, जल्दी मेरे साथ बाहर चलो। किशोर सीमा के साथ बाहर जाता है तो सामने एक करेले की बेल थी जिस पर बहुत सारे करेले लगे थे।
अरे, ये करेले की बेल यहाँ कैसे आ गई?
मैंने कल बाबा की थैली में से एक बीज निकालकर यहाँ लगाया था और देखो एक ही दिन में करेले भी आ गए। ये तो कमाल के बीज हैं जी। सीमा थोड़े से करेले तोड़ती है और उनकी सब्जी बनाने के लिए उन्हें जैसे ही काटती है तो उसमें से सोने के बीज निकलते हैं। सुनो जी, इसमें तो सोने के बीज हैं। किशोर ये सब देखकर हैरान हो जाता है। वो सारे सोने के बीज निकाल लेता है और उन्हें बाजार ले जाकर बेचता है और उससे उसे अच्छे पैसे मिलते हैं।
सीमा, ये देखो, हमें कितने सारे पैसे मिले। वो बाबा कोई साधारण मनुष्य नहीं बल्कि भगवान का कोई रूप थे जो हमारी मदद करने आए थे। अब हम गांव में जा सकते हैं और सेठ से अपनी जमीन और घर वापस ले सकते हैं।
अगली सुबह दोनों अपने गांव जाते हैं।
सेठ जी, ये लो आपके बारह हजार रुपए, मुझे मेरी जमीन और घर वापस चाहिए।
लगता है किसी और से पैसे उधार मांग कर लाए हो। <laughs> सेठ पैसे लेता है और किशोर का उसका घर और उसकी जमीन वापस दे देता है। अब किशोर अपनी जमीन में वही जादुई करेले के बीज बो देता है, जहां अगले दिन बहुत से जादुई करेले लगे थे जिसमें सोने के बीज थे। अब क्या था, किशोर उन जादुई करेले के बीजों को बाजार में ले जाकर बेचता और खूब पैसे कमाता। और उसने अब गांव में अपना एक बड़ा घर भी बनवा लिया था और वो गरीब लोगों को बिना किसी ब्याज के पैसे उधार भी देने लगा था। अब गांव के सब लोग अपने पैसे चुकाकर सेठ से अपनी जमीन लेने लगे। अब कुछ ही महीनों के अंदर सेठ से सब गांव वालों ने अपनी जमीन ले ली। जब से किशोर गांव वापस आया है तब से गांव वालों को उस झूठे और मक्कार राम प्रकाश से आजादी मिली है। बिल्कुल सही कहा, किशोर भाई तो बिना किसी ब्याज के पैसे देते हैं, इसलिए तो पूरा गांव अब किशोर भाई को अपना भगवान मानते हैं। इधर सेठ का काम अब बिल्कुल बंद हो गया था और अब गांव वाले उससे बिल्कुल नहीं डरते थे। मजबूरन सेठ को अपनी जमीन बेचकर गांव छोड़कर जाना पड़ा।